हेई, वाल्गम एक्टो और चैनेल दोस्तों, आज की इस प्रिमा मात करने वाल है हाउ टू रिसेट फोन सेटिंग्स किसी भी और से अगर आप अपने फोन सेटिंग्स को रिसेट करना चाहते हैं, तो कैसे करेंगे तो सबसे पहले आपको फोन के सेटिंग्स में जाना होगा फोन सेटिंग्स को ओपन करने के बाद स्कॉल करके नीचे नीचे आईए, नेक्स्ट एपस पर क्लिक करना है इसके बाद मैनेज अपस में जाएंगे मैंने जब settings को open करते ही यह पर आपके समने सभी application का list से लाएगा आप उपर में जो search box दिख रहा है इस पर tap करके find करना है settings अब हम phone settings application को open करेंगे दोस्तो इसके बाद phone settings के अंदर जितने सारे data है उसे delete करना होगा तो यह पर clear data पर tap करके all data clear कर दीजिए दोस्तो अगर इस procedure को प्रोयक करने से आपका problem solve हो जाते है तो ठीक है नई तो आप second step follow कीजिए second step में phone settings को open करके search करना होगा factory फिर आपके समने factory set करने का option आएगा इस पर tap करेंगे factory set के अंदर आपको कुछ इस तरह के interface देखने के लिए मिलेगा आपके phone में जितने सरे account, contact, photos, videos, app, etc सब कुछ delete हो जाएगा और आपका phone default settings में set हो जाएगे इस इस का अब ध्यान रखिए phone को factory set करने के लिए यहाँ पर erase all data पर click करना है इस पर click करती pop up message आएगा backup item first अगर आपने इस phone पे पहले से कुछ backup लिया है तो उस data को दूसरे किसे भी device में transfer कर लिजिए नहीं तो start data permanently delete हो जाएगा next factory reset पर click करना है अगर आप इस phone के साथ MI icon login करके रखिया है तो उसका भी password डालना होगा उसके बाद आपको सोचित किया जाएगा कि आपके phone से start data delete होने जा रहा है 10 सेकेंड का timer खतम होती next दवाना है फिर आपसे दूबड़ा पुछ जाएगा क्या आपने sub data का backup लिया है यदि आपका उतर हाँ है तो OK पर click करे फिर आपका device reset होना शूरू हो जाएगा जब तक आपका device पूड़ी तरीके से reset ना हो जाए तब तक आप इस phone को चालू या बंद करने का कोशिस ना करे और हो सके तो charger के साथ mobile connect करके रखिये तो दोस्तों इन दोनों तरीके से phone setting reset किया जा सकते है उम्मीद करते हूँ कि ए वीडियो आपके लिए बहुत हैल्पूल दा तो मारे वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत सुक्रिया